दोस्तों, द्वादश ज्योतिर्लिंगों में से एक केदारनाथ धाम में भगवान शिव लिंग के रूप में विराजमान है। इस मंदिर के कपाट हर साल अप्रैल और मई माह में खुलते हैं और लाखों की संख्या में श्रद्धालु बाबा केदारनाथ के दर्शन करने आते हैं। कहा जाता है कि यहाँ भगवान शिव द्वारा धारण किए गए भैंसे के रूप के पिछले भाग की पूजा की जाती है। केदारनाथ धाम का उल्लेख स्कंद पुराण के केदारखंड में मिलता है, जिसके अनुसार केदार वो स्थान है जहाँ भगवान शिव अपने उलझे बालों से पवित्र गंगा को मुक्त करते हैं। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो घटना मैं बताने वाली हूँ, जो चमत्कार आप देखेंगे, उसे सुनने के बाद आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे और भगवान शिव के प्रति आपकी आस्था और भी ज़्यादा दृढ़ हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों, जो आपको चमत्कार देखने को मिलेगा वो आपके पैरों तले ज़मीन खिसका देगा, आप हैरान रह जाएंगे और आपको भी बाबा केदारनाथ के चरणों में झुकने पर विवश कर देगा। अगर आप भी भगवान केदार के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में जय श्री केदार पूरी श्रद्धा से, पूरी आस्था से ज़रूर लिखेगा, ताकि भगवान शिव की कृपा दृष्टि आप पर और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। दोस्तों, एक अद्भुत चमत्कार 2013 में आई बाढ़ के दौरान देखने को मिला था। आपको पता होगा कि 2013 में आई बाढ़ उस समय की सबसे विनाशकारी तबाही में से एक साबित हुई थी। मुख्य धाम मंदिर को एक विशाल पर्वत शिलाखंड द्वारा संरक्षित किया गया था, जो रहस्यमय तरीके से बाढ़ के तेज पानी और मंदिर के बीच फंस गया था, जिसने बाढ़ के पानी को मंदिर को पूरी तरह से नष्ट होने नहीं दिया। ये शिला अभी भी मंदिर के पीछे पाई जा सकती है, जहां लोग इसकी पूजा करते हैं, क्योंकि ये भी माना जाता है कि भगवान शिव ने स्वयं इस शिला को मंदिर की रक्षा के लिए भेजा था। केदारनाथ में 16 जून 2013 को जो भीषण बाढ़ आई थी, उसकी यादें आज भी हमारे दिलों और दिमाग में बसी हुई हैं। जिन भी लोगों ने अपनों को खोया है, वो आज तक उस दर्द को भुला नहीं पाए। जून 2013 में भारी बारिश के दौरान वहां बादल फटे थे और कहते हैं कि केदारनाथ मंदिर में पाँच किलोमीटर ऊपर चोराबारी ग्लेशियर के पास एक झील बन गई थी, जिसके टूटने से उस झील का सारा पानी तेज़ी से नीचे आया था और वो नज़ारा बिल्कुल जल प्रलय जैसा था, मानो एक ऐसा प्रलय जो पूरे संसार को अपने साथ ले डूबेगा। आज के इस वीडियो में कुछ लोगों के आंखों देखी वो हकीकत हम आपको बताएंगे जो आपके पैरों तले ज़मीन खिसका देगी, यकीनन आप अचंभित रह जाओगे। कुछ साधु ने दोस्तों ऐसा चमत्कार देख लिया कि उस चमत्कार को जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। भीमशिला की स्थापना आखिर कैसे हुई? क्या स्वयं भीम उस प्रलय से, उस भयंकर बाढ़ से केदारनाथ मंदिर की रक्षा कर रहे थे? केदारनाथ मंदिर के मुख्य तीर्थ पुरोहित ने उस वक्त कहा था कि 16 जून शाम करीब 8 बजे के बाद मंदिर के पीछे ऊपर वाले पहाड़ी भाग से पानी का तेज बहाव आता दिखा और ये नज़ारा देखकर सभी लोग बहुत ज़्यादा डर गए।
कई लोग इधर उधर भागने लगे तो कई तीर्थयात्रियों ने मंदिर में ही शरण ले ली। रात भर लोग एक दूसरे को ढांढस बांधते रहे कि सब कुछ सही हो जाएगा, लेकिन जितना भयंकर जल प्रलय था, सभी मन ही मन जानते थे कि उनके बचने की संभावना बिल्कुल कम है, क्योंकि मंदिर के चारों ओर जल प्रलय था। पानी, रेत, चट्टान, पत्थर और मिट्टी के सैलाब ने सारी घाटी के पत्ते पत्ते को उजाड़ दिया था। पहाड़ों में धंसी बड़ी बड़ी मजबूत चट्टानें भी टूट कर पत्थर बन गई थी। ये सैलाब इतना भयंकर था कि इस सैलाब के सामने कोई नहीं टिक पाया था और अब खतरा मंदिर पर भी मंडरा रहा था। लेकिन कहते हैं ना, भगवान जब चमत्कार करते हैं तो वो ऐसा करते हैं कि देखने वाले भी उन्हें शत शत प्रणाम करते हैं। दोस्तों, बात है 16 जून 2013 के केदारनाथ की। दोस्तों, साधुओं का कहा माने तो उन्होंने ऐसा चमत्कार देखा जिस चमत्कार ने इतिहास तो बनाया ही बनाया, साथ में केदारनाथ मंदिर को भी बचाया, केदारनाथ शिवलिंग की भी रक्षा करी और ये चमत्कार इतिहास में हमेशा हमेशा के लिए अमर हो गया। 16 जून को जब ये प्रलय आया था दोस्तों, तो इन दोनों साधुओं ने मंदिर के पास के खंभे पर चढ़कर रात भर जागकर अपनी जान बचाई थी। खंभे पर चढ़े हुए इन साधुओं ने देखा कि मंदिर के पीछे के पहाड़ से बाढ़ के साथ अनुमानित 100 की स्पीड में एक विशालकाय डमरू नुमा चट्टान मंदिर की ओर लगातार बढ़ती चली आ रही है। ये पत्थर इतना ज़्यादा विशालकाय था कि अगर ये सीधा मंदिर से टकराता तो मंदिर का नामो निशान मिट जाता। लेकिन चमत्कार कुछ ऐसा हुआ कि अचानक वो चट्टान मंदिर के पीछे करीब 50 फुट की दूरी पर अचानक ही रुक गई। ऐसा लगा मानो जैसे उसे किसी ने रोक दिया हो। उस चट्टान के कारण बाढ़ का जितना भी पानी था वो दो भागों में कट गया और मंदिर के दोनों ओर से बहकर निकलने लगा। इससे बड़ी और चौंकाने वाली बात तो ये है कि उस वक्त मंदिर में 300 से 500 लोग भगवान की शरण लिए हुए थे। साधुओं के अनुसार उस चट्टान को मंदिर की ओर आते देख उन सभी की रूह कांप गई थी। उन्होंने केदारनाथ बाबा का नाम जपना शुरू कर दिया और अपनी मौत का इंतजार करने लगे थे। लेकिन बाबा का चमत्कार कुछ ऐसा हुआ कि उस चट्टान ने मंदिर को तो बचाया ही बचाया, मंदिर के अंदर शरण लिए हुए सभी लोगों की भी जान बचा ली। कहते हैं उस प्रलयकारी बाढ़ में दस हजार से भी ज़्यादा लोग मारे गए। ये आंकड़ा छोटा मोटा नहीं है, ये इतिहास की सबसे बड़ी दुर्घटना है। लेकिन यहाँ पर जो लोग अपनी जान बचाने के लिए इधर उधर भाग रहे थे, जिन्हें भगवान पर भरोसा नहीं था, वे लोग तो अपनी जान खो बैठे हैं। लेकिन जो 400 से 500 लोग भगवान की शरण में थे, जिन्होंने अपने प्राणों को भगवान के भरोसे छोड़ दिया था, ये इतना बड़ा चमत्कार देखने को मिलता है कि उनकी रक्षा करने स्वयं महादेव आए थे। आज उस घटना को कई साल बीत चुके हैं, लेकिन वो शिला आज भी केदारनाथ मंदिर के पीछे विराजमान है, जो कि आदि गुरु शंकराचार्य की समाधि के पास ही स्थित है और इस शिला को भीम शिला नाम दिया गया है।
अब आपके मन में एक सवाल उठ रहा होगा कि आखिर इस शिला को भीम शिला ही क्यों कहा जाता है, तो आगे इसके ऊपर भी हम पूरी चर्चा करेंगे। तारनहार इस शिला ने भयंकर बाढ़ त्रासदी से बाबा केदारनाथ धाम ज्योतिर्लिंग मंदिर की रक्षा की थी। आज भी शिला का रहस्य बरकरार है कि मंदिर की चौड़ाई के बराबर ये शिला आखिर कहाँ से आई और कैसे अचानक मंदिर से कुछ दूरी पर ही आकर रुक गई। आखिर ये चमत्कार कैसे हुआ? क्या ये चमत्कार आदि गुरु शंकराचार्य का था, जिनकी समाधि मंदिर के पीछे ही स्थित है, या फिर ये एक संयोग मात्र है? शिला का प्रकट होना और अचानक से उसी निश्चित स्थान पर रुक जाना, ये बाबा की ही कृपा कही जा सकती है। आज शिला के चमत्कार को सभी लोग नमस्कार कर रहे हैं, क्योंकि शिला ने सही समय पर और सही जगह पर रुककर मंदिर को सुरक्षित किया था। पूरी बाढ़ के पानी तथा उसके साथ आने वाले बड़े-बड़े पत्थरों से इसी शिला ने केदारनाथ मंदिर की रक्षा की थी। डमरू नुमा शिला की चौड़ाई लगभग मंदिर की चौड़ाई के बराबर है, जिसने प्रलय का अभिमान चकनाचूर करके इस मंदिर को लैस मात्र भी क्षतिग्रस्त नहीं होने दिया। लेकिन आखिर शिला को भीम शिला ही क्यों कहा जाता है, आइए इसके बारे में भी विस्तार से बात करते हैं। दोस्तों, जब पांडवों ने महाभारत का युद्ध जीता तो युद्ध को जीतने के बाद उनका राज्याभिषेक किया गया, लेकिन मन ही मन उन्हें बहुत ज़्यादा पश्चाताप की इच्छा हो रही थी। उनके मन में यही बसा हुआ था कि उन्होंने अपनों का संहार किया है और इस पाप से मुक्ति के लिए अपना राज्य छोड़कर भगवान शिव की तलाश में निकल पड़े। हस्तिनापुर से निकलने के बाद पांचों भाई और द्रौपदी भगवान शिव के दर्शन करने के लिए सबसे पहले काशी पहुंचे, पर भोलेनाथ वहां उन्हें नहीं मिले। उसके बाद उन लोगों ने कई और जगह जाकर भगवान शिव को खोजने का प्रयास किया, लेकिन जहां कहीं भी ये लोग जाते, शिवजी वहां से चले जाते। इसी क्रम में पांचों पांडव द्रौपदी एक दिन शिवजी को खोजते खोजते हिमालय तक पहुंच गए। यहाँ पर भी शिवजी ने इन लोगों को देखा तो ये फिर से छुप गए, लेकिन यहाँ पर युधिष्ठिर ने भगवान शिव को छिपते हुए देख लिया था। तब युधिष्ठिर ने भगवान शिव से कहा कि हे प्रभु, आप कितना भी छुप जाइए, लेकिन हम आपके दर्शन किए बिना यहाँ से नहीं जाएंगे। और मैं ये भी जानता हूँ कि आप इसीलिए छुप रहे हैं क्योंकि हमने पाप किया है। युधिष्ठिर के इतना कहने के बाद पांचों पांडव आगे बढ़ने लगे। उसी समय एक बैल ने उन पर झपट्टा मार दिया। ये देख भीम उस बैल से लड़ने लगे। इसी बीच बैल ने अपना सिर चट्टानों के बीच छुपा लिया, जिसके बाद भीम उसकी पूंछ पकड़कर खींचने लगे तो बैल का धड़ सिर से अलग हो गया और उस बैल का धड़ शिवलिंग में बदल गया। और कुछ समय बाद शिवलिंग से भगवान शिव प्रकट हुए और उन्होंने पांडवों को उनके पाप के लिए क्षमा कर दिया। और इस घटना का प्रमाण हमें आज भी केदारनाथ में देखने को मिलता है, जहां शिवलिंग बैल के कुल्हे के रूप में आज भी मौजूद है। लोग आज भी कहते हैं कि सर्वप्रथम ये मंदिर पांडवों ने बनवाया था। यहीं पर भीम ने भगवान शंकर का पीछा किया था। प्रलय के समय ऐसा लगा मानो भीम ने अपनी गदा गाड़ कर महादेव के मंदिर को बचाया है। संभवतः इसीलिए ही शिला को भीमशिला कहा जाता है।
दोस्तों, भोलेनाथ की महिमा केवल भोलेनाथ ही जानते हैं, लेकिन वो अपने भक्तों का उद्धार करना भी बखूबी जानते हैं। लेकिन दोस्तों, सवाल आता है कि महादेव अपने भक्तों की इतनी ज़्यादा लाज रखते हैं, फिर भी इस बाढ़ में दस हज़ार से ज़्यादा लोगों की मृत्यु क्यों हो गई? आखिर उनकी रक्षा महादेव ने क्यों नहीं की? तो इसका साफ कारण ये है कि आजकल के ज़माने में लोग भगवान के दर्शन करने नहीं, बल्कि इंस्टाग्राम रील्स बनाने के लिए जाते हैं, मनोरंजन के लिए जाते हैं। तो वो लोग मारे गए और जो श्रद्धा भाव से जाते हैं उन्हें भगवान ने जीवित रखा और उनकी रक्षा की। सो ऐसे में आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.